Hello everyone, welcome back to the channel. So today we are talking about do's and don'ts while shooting in the direct heart sunlight. So let's get started. So, बहुत टाइम आप लोगों के साथ भी हुआ होगा कि आपको direct sunlight में shoot करना पड़ जाता है क्योंकि वो heart light हो तो हमारी photo उतनी अच्छी नहीं आती है. So, उसके लिए भी हमारे पास कुछ tips और tricks हैं जिससे हम अपनी photo को better कर सकते हैं. So, tip number one, हम जब भी shoot करें है direct sunlight में हम कोशिश करें कि हम manual mode में shoot करें क्योंकि manual mode में हमारे पास option है अपनी skin को balance करने का light को balance करने का. Otherwise, जब भी हम auto में shoot करें हैं वो चाहे aperture priority हो या shutter priority हो तो हमारा जो camera है क्योंकि digital cameras है इतना दिमाग नहीं है उनके पास तो वो judge नहीं कर पाते कि हमारा skin जो है वो proper exposed कब हो रहा है. वो most of the time highlight जो हमारा जबसे ज़्यादा highlight रहेगा जो हम bounce हो रहा है उसको balance करके हमारी skin को under exposed कर देता है बहुत time होता है ऐसा. तो हमें ये चीज़ का ध्यान रखना है और manual mode पे switch करना अगर आप अभी तक नहीं कर रहे हैं तो tip number two, widen your aperture. So, जब भी हम direct sunlight में shoot कर रहे हैं तो हमारा जो background है वो बहुत जादा कहीं बार bright हो जाता है हमारा subject जो बहुत जादा bright हो जाता है तो हम उसको कैसे control करें. So, हम अपने aperture को wider लेके जा सकते हैं like normally जब हम shoot करते हैं 1.8, 2.8, 2.2 कुछ इस तरह का aperture होता है जब भी हम shoot कर रहे होते हैं so, हम अगर अपने aperture को wider लेके जाएंगे like 5.6 और above that so, हमारा जो light हो हम balance कर पाएंगे somehow और हमें एक अच्छा result मिलेगा tip number three, हम अपने subject का back जो है वो sunlight light की तरफ कर सकते हैं so, जब भी हम यह करते हैं तो उसमें हमारे को क्या benefit है कि हम एक proper rim light मिलती है क्योंकि sun की direct जो light आरी वो एक rim light करेट करेगी और उसके according हम अपने face का जो exposure है वो balance कर सकते हैं और कोशिश करो कि raw में खीचो ता कि आप वो चीजों को बाद में adjust कर सको tip number four always use refle reflector so, जब भी हम like most of the time हम reflector use करते तो हम क्या कर सकते हैं जब भी हम sun को as a backlight ले रहे हैं rim light ले रहे हैं so, हम आगे अपना reflector use कर सकते हैं जिसकी वज़े से हमारे जो भी subject है जो model है जो face है उसके ओपर एक proper light पड़े या फिर हम अपने reflector को as a diffuser भी use कर सकते हैं तो हम क्या करे करेंगे अपने diffuser से एक shadow create करेंगे अपने subject के ओपर जिससे उसके skin पर एक soft light create होगी वो हमें बहुत अच्छा result दे सकती है tip number five try to find a shadow जब भी हम अपने subject को shoot करने हैं direct sunlight में हम कोशिश करें कि हमें कहीं shadow मिल जाए चाहे वो एक पेड की shadow है या एक दिवार की shadow है तो जब भी ह है tip number six find a white wall हमें क्या करना एक white wall ढूणनी है और हमें अपने subject को उस white wall के पास में place करना है क्यूंकि जब भी जो हमारी light है वो white wall से जब भी bounce होके आएगी तो एक soft light create करेंगे हमारे subject पे जो हमें एक अच्छा result देगी फोटो में tip number seven spot metering so spot metering हमें help करता है जो हमारा center point है उसक प्रॉपर light balance करने में जिसकी वजह से हमें एक अच्छा result मिलेगा तो कभी भी आप अगर sunlight में shoot कर रहे हैं तो try करो spot metering पे shift करने के लिए और metering के बारे में और जाने के लिए में एक अलग से video बनाऊंगा जिसमें आप लोगों को proper metering के बारे में बताऊंगा तब तक के लि light fill हो सके और आपको एक अच्छा result मिल सकें so last tip हमारा यह है कि हम अपना perspective change कर सकते और हम silhouettes shoot कर सकते हैं जो कि most of the time अच्छा result देती है हमारे double exposure के लिए हम वो कर सकते हैं और last में जाते-जाते मैं एक suggestion यह देने चाहूं को कोशिश करो कि direct sunlight में हम जितना ज्यादा shoot ना करें क क्योंकि वह एक अच्छी light नहीं है मेरे इसाब से हम अगर बहुत dramatic lights shoot करनी है तब हम sunlights में shoot करें with a strobe और flash अधरवाइस कोशिश करें कि हम अपने golden YouTube channel बड़ाइस